Magnetic Dipole Moment of a Revolving Electron मान लो एक electron क्या कर रहा है? revolve कर रहा है, कहां पर किसी atom में revolve कर रहा होगा जब एक electron atom के orbit में revolve करता है तो वो current में contribute करता है तो electron current में कितना contribute करता है? electron contribute करेगा charge on time period तो electron का charge क्या है? E और time period क्या है? T तो current की value क्या हैगी? E by T clear है यहां तक? तो इतना current contribute करेगा ठीक? अब यह बताओ time period क्या है electron का? 2 by R by V हम करने क्या जा रहे हैं? हम यह करने जा रहे हैं कि electron जब orbit में घुमेगा तो current carrying loop कीतना काम करेगा और अगर वो current carrying loop कीतना काम करेगा तो उसका कोई magnetic dipole moment होगा? वो कितना होगा? यह topic है तो magnetic dipole moment होता गया current carrying loop का current into area तो current में निकाल लेता हूँ ना current क्या होता है? चार्ज पॉंड टाइम और time period का है 2 pi r by v v उपर चला गया तो ev by 2 pi r current आ गया तो इस current को area कितना circle का pi r square से multiply करके आपके पास capital M क्या आ गया? ev r by 2 तो capital M किसी भी electron का क्या होगा? e into v into r by 2 where e is charge of electron v is velocity of electron and r is the radius को doubt इसमे? point समझ में आ रहे हैं यहां तक इसको और मॉडिफाय करते हैं मॉडिफाय किसे करते हैं? जब भी electron और गूमेगा तो अंगुल रोमेंटम क्या होता है? यहाद है प्लस वन रोमेंटम point mass का mvr m is the mass of electron हमने किया था mvr अब मुझे यह पता है कि जो मैंने capital M निकाला capital M की जो value value जो मैंने निकाली वो कितनी है? evr by 2 evr by 2 और angular momentum का formula क्या होता है? mvr इस vr को यहाँ से निकाले l by m और यहाँ पे पुट कर दें तो capital M क्या हैगा? e l by m twice तो dipole moment magnetic dipole moment और angular momentum का आपस में रिलेशन आगया ठीक है यहाँ वैसो आंसर आचुक है evr by 2 कोई प्रोब्लम निहाँ इसमें यहाँ जोड़ सकते हैं पर angular momentum की form में हमने यह निकाल लेगा आप यह सोच रहोंगे कि यहाँ प्रोब्लम नाने की जूरूत क्या थी ऐसी प्लस-फन का रजल्ट रहाँ के L में ले आई उसके लॉजिक है लॉजिक है कि एलेक्ट्रॉन किसी भी शेल में हो सकता है 1,2,3 मुझे का बता कहां पर है मैंने तो रेंड़न ले लिया जबकि हर इलेक्ट्रॉन का जो अंगुलर मोमेंटम है हर शेल में डिफरेंट है तो हमने यह केमिस्ट्री में पढ़ा होगा जो एल होता है अब हम पढ़ेंगे नहच बाई 2 पाई तो हम एल को रिप्लेस करेंगे इसमें नहच बाई 2 पाई आप किसी भी शेल के इलेक्ट्रॉन का capital M निकाह सकते हैं इसलिए L को लाना जरूरी था मैं भी करूंगा लेकिन उससे पहले यहां तक तो क्लियर है तो M is a vector L is a vector तो M vector L vector जैसी मैंने vector vector लगाए मुझे sign negative लगाना पढ़ गया क्योंकि M vector और L vector की direction है हमेशा क्या होती है opposite कैसी होई opposite इसको समझ लेते हैं opposite ऐसे हुई अगर मालो यह current carrying electron है electron है अगर electron यहां जा रहा है तो कोई मुझे बताएगा current कैसे जा रहा होगा opposite अगर electron ऐसे जा रहा है current कैसे जाएगा ऐसे जाएगा तो मन में सुचो current यहां जा रहा है electron की वजे से तो capital M कैसे होगा downward electron कैसे जा रहा था ऐसे capital M downward अच्छ आप यह बताओ angular momentum का अगर आपको formula याद हो plus 1 मे angular momentum जो L vector होता है उसका formula था r cross p r cross p तो आप मुझे यह बताओ कि अगर आपका electron यहां जा रहा है तो उसका velocity vector कुछ ऐसे होगा velocity vector यह tangential r vector तो यह रहा r vector तो इसमें अगर मेरा electron जैसे मैंने बोला कि ऐसे जा रहा है current ऐसे जा रहा है m नीचे electron ऐसे जा रहा है तो velocity vector तो इसे जा रहा है तो velocity vector इदर है क्योंकि current ऐसे है तो velocity इदर है electron की r vector ऐसे है तो सोचो अगर मैं कहूँ की r cross p करो जिस direction में v यह उसी direction में p है r cross p करोगे तो l vector कहाएगा उपर तो आप अगर इसमें एक rule current के उपर लगाए current इस तरफ तो m नीचे electron ऐसे जा रहा है तो r cross p से l vector उपर तो इसलिए sign के आया negative l vector m vector आपस में opposite है हलाकि आपको करने की जूरुत नहीं आप सीधा negative चाहें सीधा लेख सकते है जो l का formula है उसको हम क्या पूट कर देंगे nhy 2pi ज्वेंगल मेंटम है L उसकी जगा क्या पूट करेंगे nhy 2pi तो capital M का यह formula बन जाएगा अब आप कोई भी shell number पूट कर दो 1,2,3,4 उसका capital M can be calculated तो क्या यह point क्लियर है तक? इसी के अंदर अगर मान लो electron hydrogen का हो और shell number 1 का हो electron hydrogen का हो और shell number 1 का हो तो मैं उपर वाले result में यहाँ n की जगा क्या पूट कर दूँगा? 1 तो 1 पूट करूँगा तो e पता है h पता है, 4 पता है, 5 पता है, mass of electron पता है तो यह सारी values पूट करके मेरे पास क्या जाएगा? Magnetic dipole moment आजाएगा किसका hydrogen के electron का जो shell number 1 में है ऐसे है, क्या पॉइंट क्लियर है यहां तक? Shell number 1 में है तो यह क्या गया? Magnetic dipole moment को hydrogen के electron के shell number 1 को capital M की वजाए मु से रिप्रेजेंट करते है और इसको नाम दिया जाता है बस special नाम है hydrogen के n is equal to 1 वाले electron का तो क्लियर है यहां तक? आता नहीं है और हाँ पता होना चाहिए किसको करना कैसे है